नमेश्कार दोस्तों सौगत है आपका यूटीब चैनल में इस चैनल में हम आपको बताने वाले हैं कि किसी भी स्टॉक को किसे चेक करें कि वो स्टॉंग है या नहीं है अब मैं आपको यहां पर दो चार्ट दिखाऊंगे और उनके उपर इनका बद सेम कंपनीज नहीं है वो पर मैंको मिला इमेडिये तो मैंने वो ले लिया क्योंकि दोनों पैनी स्टॉक्स है तो देखे एक है यह विकास प्रपे और दूसरा स्टॉक में लिए विकास लाइफ के लिमिटेड यह दोनों विकास से कंफ्यूज मत होना कि दोनों सेम है यह बिल्कुल भी सेम नहीं है यह दोनों डिफरेंट कंपनीज है तो इसलिए मनने ले लिया भी तो अभी सबसे पहले हम बात करते हैं इन दोनों के चार कि बात करते हैं जो जिसकी अभी वैल्यू जो है 0.59 है रुपीज पे चल रहा है तो अगर आप देखेंगे कि तो यह आई यह आई हाई एन हाई लोज बना रहा है तो अगर देखेंगे तो यह स्टॉक एक तरीके से लास्ट यह औगस से अब ट्रेंड में हैं यह स्टॉक क उसके बाद यह नीचे गिरा है फिर उपर कोशिश करें फिर नीचे गिरा है और अभी यह काफी इसी रेंज में है और नीचे को जा रहा है पर अप्ट्रेंड में कुछ टाइम से है यह तो हो सकता है कि यह उपर जाए देखें मैं पहले आपको बता रही हूं कि यह जो पै इसके आज एक बहुत अच्छी न्यूस भी आई है अगर किसी ने वह वाली वीडियों देखें और यह वीडियों देख रहे है तो आप इसमें एंट्री बना सकते हैं इस टाइम पे काफी अच्छा पॉइंट है इसमें काफी दुबई का टू पॉइंट ओ स्काई क्लब ज जाए तो काफी अच्छा चांस है अभी फ्रेश बाइंग का यहां पर एंड वैसे भी आप देख सकते हैं कि यह हवी रिजिस्टेंस पे अभी ट्रेड करा था वह उन पर सिस्टेंग क्या हो था और यह मोज अप करने वाला है अब हो सकता है डाउन भी चला जाए वो मैं कि सब्सक्राया पर मइं तो ईया कि कैसे फंदमेंटली चेक करें तो अब चार था करें तो चार्ट इसक्ट में पर पाट चलए रहे होगा है कि यहां पर अंट यह उपर अपर जा सकता है इस रहरा है जित्ना पर यहांक इसमें अ बात करें कि Explosions सिर्फ uptrend की बात करें तो यहाँ पे बना रहा है uptrend पर उतना कोई heavy uptrend नहीं बना रहा है जितना prominent इस चार्ट में बना रहा है uptrend रही तो अब इसको बताते हैं कि इसको fundamentally कैसे check करते हैं अब देखें जिसमें यह इतना prominent uptrend नहीं है यह काफी strong stock है इसके comparison में जिस पर बड़ा अच्छा uptrend बना हुआ है और बड़े उपर से आया है और बड़े compromise बना रहा है तो यह इतना strong नहीं है अब देखते हैं क्यों क्यों विकास प्रॉपल की बात करते हैं पहले जो मैं बोरू कि fundamentally strong नहीं है तो क्या क्या चेक करना होता है सबसे पहले तो देखें market cap जिस stock का market cap बहुत करना मैं यह नहीं बोल रहे कि वो भाग ही जाएंगे हर एक चीज छोटे से ही start होती है पर market cap के साथ साथ बहुत सारी चीज़े देखने होती है तो मैं सबसे पहले तो मैं market cap देखूंगे कितना है दूसरा promoter holdings कितनी है तीसरा face value तो चलो वो split भी हो जाता है बहुत सारी चीज़े हो जाती है वो सारी चीज़े इतनी वो नहीं करती है अब हम आ जाते हैं चाट के अभी technical के हम बात भी करेंगे अभी हम सिर्फ fundamentals की बात करेंगे तो यहां पे तो थोड़ा सा यहां पे screener पे बताया भी होता है कि इसके cons क्या है पर यह पांच साल का लेके चलते हैं तो थोड़ी analyze करने में दिक्कत भी हो जाते है अब यहां पे आते हैं हम quarterly result पे तो quarterly result हम क्या देख रहे हैं कि इसमें यहां पे 21 June के बार कुछ है ही नहीं कुछ भी नहीं दिखाया हो जो यह एक बहुत ही बड़ा red flag है जो आप quarterly result नहीं दे रहे हैं तो आप काम क्या करोगे और क्या करोगे यहां पे इन्होंने profit and loss दिखाया हुआ है कुछ भी नहीं इतना इन्होंने prominent तरीके से कोई transparency नहीं है किसी भी चीज में कि कैसे है क्या है अब shareholding की बात करें यहां पे तो public के पास भी उतनी है और promoter के पास धीरे धीरे कम होती जारी है बहुत जादा नहीं पर धीरे-दीरे कम होती जारी है अब main चीज क्या है इसमें जानने के लिए main चीज है इसकी news और news के बारे में यहां पर आपको सारी news नहीं मिलेगी पर उससे पहले यह क्या होता है IRP यहां पर देखना बहुत ज़रूरी होती है चीजे GSM stage 2 and IRP stage 0 IRP जिस stop में आ गया उससे पहले ही पीछे रहो क्योंकि यह insolvency उसमें करी होती है फाइल इंसolvency क्या होता है कि वह bankrupt हो गया insolvency मतलब कि insolvency हिंदी में बोले तो हैसियत हैसियत जो हम बोलते ना जैसे कोई fight हो जाते है कुछ हो जाते हैं तो हैसियत क्या है यह actual में एक paper है एक हैसियत नामा कहते हैं उसको वह हैसियत एक paper है उसमें बताया जाता है कि इस इंसान के नाम पे कितनी property है क्या है इसकी value क्या है इस इंसान के पास क्या रखता है तो इसलिए बोलते हैं कि तेरी हैसियत तो वहां देगा यहां पर आपको सारी चीजें जी देखेêter इंसल्वेंट सी रेजलीशन तो यहां पर आपको सारी चीजी दो雜ार तो इसका है चार का और दूसरी चीज और भी है nep यहां पर थे यहां पर यहां पर थे का के बाद कोई भी करिया है कुछ भी ensure अगर आप चेक करिए कि background क्या है उसका उसमें पीछे क्या काम किया है और उसके future plans क्या है इनको हमेशा देखके चलिए कोई बड़ी ज़रूरत में होती है आप normal यह उठाइए यहां से copy किया आप गूगल पे गए आपने paste किया एंटर किया और इसकी news पर गड़ दिया इसकी news पर आप द पहले की news आई है pump and dump जूठे दावे कर 17 गुना बढ़ाया शेर का दाम 24 क्रोड का मनाफ़ा कमा निकल गे प्रमोटर्स ठीक है तो यह एक दिन पहले की news है और यह काफी बड़ी news है यह अगर आप पढ़ेंगे तो इन्होंने बहुत बढ़ा घपला किया है वो जमीन दिखा गुमाए है पैसे है रातो रात करोड़ पती बने है तो बेसिकली बहुत बड़ा स्कैम है और इस सभी की inquiry बैठी है बहुत सारा कुछ हुआ है तो आप मतले यह एक में immediate example आपको लेके आई हूँ तो सिर्फ इतना सा होता है कि Google पर डाल देजिए और उसकी news बढ़ी है अग करते हैं विकास लाइफ के बारे में बात इसके बने आपको बताए कि काफी बड़ी news भी आई है अब विकास लाइफ के बात करते हैं नो डाउट यह भी छोटे से ही स्टार्ट हुआ होगा तर फंडमेंटल देखना बहुत जरूरी है जैसे यह वाला स्टॉक है यह इतना सब्सक्राइब कर रहा है यह कितना पुराना कंपनी है और यह क्या करता है यह आपको सारा यहां पर मिल जाएगा और सारा कुछ जो दिया होता है अगें हम टेक्निकल की बात नहीं करेंगे यहां पर यहां पर आपको यह भी सारा कुछ मिल जाएगा कि क्या है क्या है क्या नहीं है कंपनी ओल्वस डेट फ्री है यहां से आप पो तो टाइम अपना सारा डेटा अप्लोड किया है अगर आपको एक नियूज आपको जैसे यहां पे है आपको छोटी से छोटी नियूज भी आपको डालनी पड़ेगी आपको एनसी पे डालनी पड़ेगी यह आईए अगर आप उसको नहीं कर रहे हो इसका मतलब कुछ तो देखनी होती है यहां पे आप देखते हैं उन्होंने रिजल्टी में दिये थे और यहां पे आप देख सकते हैं कि यहां पे गरोठ दिखाई दिए है यहाँ पे इन्होंने net profit में growth नहीं दिखी है पर ठीक है इन्होंने सारा यह दिया है तो अब cash flow की बात करें या ratio की बात करें शेयर holding की बात करें तो यहाँ पे आप सारा कुछ देख सकते हैं उसके बारे में राइट और जैसी ही हम इस पे जाते हैं BAC मैंने यहाँ पे खोला हुआ है एक पर मैं फिर से खोल देती हूँ वो धर उबडर हो जाता है समझ नहीं आता तो BAC यहाँ पे मैंने खोला हुआ है यहाँ पे आप देखेंगे कि कोई यहाँ पे कुछ नहीं लिखा हुआ है price के नीचे कि कोई extra surveillance में है या कुछ है कुछ भी नहीं लिखा हुआ 20% का इसका प्राइस बैंड है और इन्हें ने देखिए time to time अपनी news दी हुई है तो यह एक green flag है तो यह basically major चीज़ी होती है जो आप इसके बारे में पता कर सकते हैं और इन्हें ने दूसरी वीडियो बनाई है मैंने विकास की उसमें मैंने सारा कुछ दिया हुआ है अपडेट करके कि क्या क्या चीज़ें हैं और ये स्टॉक क्यों उपर जा सकता है अब देखिए मैंने जैसे आपको क्या करते हैं तो यहां पर यहां पर देखिए तीन गंटे पहले की नियूज है मैंने आपको वही नियूज उसमें एक बताई है तो यहां पर आपको सारा कुछ में जाएगा जो भी पुरानी से पुरानी ये तो इमीडियेट नियूज है वो भी एक दिन पहले की थी दो ग कास्ट लाइफ केर का नाम है तो यह तो यह फर्क होता है दोनों स्टॉक्स में कि आपको क्या फंडामेंटल स्टेक करने होते हैं बेसिकली तो यस अभी के लिए इस वीडियो में इतना ही अगर आपको चुछ और जाना चाहते है कुछ और पॉश्शन के होंगे ताप बीज बताइएगा and definitely अगर आप चाहते हैं मैं technicals के उपर भी कोई और candlesticks के बारे में या indicators के बारे में कोई वीडियो बनाओ तो definitely आप मुझे बता सकते हैं comment section में Thank you and happy investing, have a good day